नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका आज की इस वीडियो में। दोस्तों आज हम पढ़ने वाले हैं प्रधानमंत्री संबंधित महत्वपूर्ण प्रश्नों के बारे में, ठीक है। तो आज का जो हमारा पहला प्रश्न है, किस अनुच्छेद में कहा गया है कि प्रधानमंत्री की नियुक्ति कौन करेगा? राष्ट्रपति करेगा। तो ये कहा गया है अनुच्छेद 75 फर्स्ट में या अनुच्छेद पचहत्तर एक में। और इससे जो जुड़ी हुई जो और बातें हैं वो देख लेते हैं, ठीक है। अब देखो, राष्ट्रपति किस किसे प्रधानमंत्री नियुक्त करेगा? राष्ट्रपति उसे प्रधानमंत्री नियुक्त करेगा जिसका यानी जिसकी पार्टी का लोकसभा में बहुमत प्राप्त हो। कुछ इसके अपवाद भी हैं, मैं बात करूंगा उसके बाद में, ठीक है। और प्रधानमंत्री पद पर नियुक्त होने के लिए व्यक्ति को लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य होना जरूरी है, ठीक है। अधिकतर प्रधानमंत्री लोकसभा का सदस्य होता है, लेकिन 1966 में पहली बार जो इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी तब उस समय ये राज्यसभा की सदस्य थी, ठीक है। 1966 में जब भारत की पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी प्रधानमंत्री बनी उस समय इंदिरा गांधी राज्यसभा की सदस्य थी, ठीक है। और इसी प्रकार 1996 में एच डी देवगौड़ा और 2004 व 2009 में डॉक्टर मनमोहन सिंह को भी प्रधानमंत्री चुना गया, जो कि राज्यसभा के सदस्य थे, लोकसभा के सदस्य नहीं थे। तो तीन प्रधानमंत्री हो गए जो राज्यसभा के सदस्य थे, Indira Gandhi, H D Deve Gowda, doctor Manmohan Singh, जिनका दो कार्यकाल रहे, ठीक है। बढ़ते हैं नेक्स्ट क्वेश्चन की ओर। भारत का प्रधानमंत्री बनने के लिए न्यूनतम आयु कितनी होनी चाहिए? तो सही जवाब है 25 वर्ष, ठीक है। और योग्यता है, आपको पता है कि वह जो लोकसभा की जो योग्यता है वो होनी चाहिए इसके अंदर, क्योंकि जो प्रधानमंत्री होता है अधिकतर किसका सदस्य होता है? लोकसभा का सदस्य होता है। तीसरा प्रश्न है, राष्ट्रपति ने सर्वप्रथम किसे सविवेकी शक्ति का प्रयोग करते हुए प्रधानमंत्री पद के लिए चुना? ठीक है, चौधरी चरण सिंह जी को, H D Deve Gowda, doctor Manmohan Singh या वी वी गिरी। तो इसका सही जवाब है चौधरी चरण सिंह को, ठीक है। उस समय राष्ट्रपति कौन थे? नीलम संजीव रेड्डी, और इन्होंने 1979 में विवेक शक्ति का प्रयोग करते हुए चौधरी चरण सिंह को प्रधानमंत्री पद के लिए चुना था, ठीक है। अब देखो, इसका जो प्रयोग कब करता है राष्ट्रपति, क्योंकि अधिकतर हम सबको पता है कि जिस पार्टी का लोकसभा में बहुमत होता है उसे ही प्रधानमंत्री चुना जाता है। लेकिन कई बार क्या होता है कि उस पार्टी के दो नेता बराबर के हों, बराबर के टक्कर के हों, तो उस समय राष्ट्रपति अपनी अपनी सविवेक यानी अपनी विवेक शक्ति का प्रयोग करते हुए ही प्रधानमंत्री चुनता है। कुछ और भी आते हैं, जैसे कि राष्ट्र प्रधानमंत्री की मृत्यु हो जाती है तो उस समय भी राष्ट्रपति चुन सकता है।
ठीक है, चौथा क्वेश्चन, व्यवहारिक दृष्टि से भारतीय शासन प्रणाली का सर्वोच्च अधिकारी कौन होता है? व्यवहारिक दृष्टि से राष्ट्रपति, प्रधानमंत्री, लोकसभा अध्यक्ष या उपराष्ट्रपति। तो सही जवाब है प्रधानमंत्री। ठीक है, और अगर हम संविधान की बात करें तो संविधान में जो भारतीय शासन प्रणाली का जो सर्वोच्च अधिकारी बताया गया वो किसे बताया गया है? राष्ट्रपति को बताया है। ठीक है, क्योंकि जो कार्यपालिका की जो शक्तियां हैं वो राष्ट्रपति में निहित होती हैं, लेकिन साथ में यह भी कहा गया है कि जो राष्ट्रपति जो सारे जो कार्य करेगा वो मंत्रिपरिषद की सहायता से ही करेगा। ठीक है, तो मंत्रिपरिषद का अध्यक्ष कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। इसलिए ऐसा कहा गया है कि व्यवहारिक दृष्टि से भारतीय शासन प्रणाली का जो सर्वोच्च अधिकारी होता है वो कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। ठीक है, और अनुच्छेद तिरपन के अनुसार कहा गया कि कार्यपालिका की शक्ति किसमें निहित होंगी? राष्ट्रपति में निहित होंगी। ठीक है, लेकिन जो वास्तव में अगर हम देखें तो सभी शक्तियों का प्रधान कौन होता है? प्रधानमंत्री होता है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस प्रधानमंत्री की मृत्यु पदावधि के दौरान हो गई थी? V V Giri, H D Deve Gowda, doctor Manmohan Singh या लाल बहादुर शास्त्री। ठीक है, तो भारत के पूर्व प्रधानमंत्री डॉक्टर लाल बहादुर शास्त्री की पदावधि के दौरान ही इनकी मृत्यु हो गई थी। और इसी प्रकार जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और श्रीमती इंदिरा गांधी की मृत्यु पदावधि के दौरान हो गई थी। ठीक है, और राजीव गांधी की मृत्यु चुनाव के दौरान हुई थी। ठीक है, खास बात देखो, राजीव गांधी की मृत्यु हुई थी चुनाव के दौरान। ठीक है, जबकि जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री और श्रीमती इंदिरा गांधी जी की मृत्यु हुई थी जब उस टाइम वो पद पर थे, जबकि राजीव गांधी की मृत्यु हुई थी चुनाव के दौरान। ये खास चीज़ है, इसका थोड़ा ध्यान रखना अपना। राजीव गांधी उस समय प्रधानमंत्री नहीं थे, चुनाव के दौरान हुई थी उनकी मृत्यु। नेक्स्ट है, भारत के प्रथम ऐसे प्रधानमंत्री जिन्होंने अपने पद से इस्तीफा दिया था, मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री, विश्वनाथ प्रताप सिंह या अटल बिहारी वाजपेयी। तो सही जवाब है मोरारजी देसाई। सातवां प्रश्न है, भारत देश के प्रथम गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री कौन थे? मोरारजी देसाई, लाल बहादुर शास्त्री, विश्वनाथ प्रताप सिंह, अटल बिहारी वाजपेयी। तो भारत देश के प्रथम जो गैर कांग्रेसी प्रधानमंत्री थे वो थे मोरारजी देसाई, और इन्होंने ही सबसे पहले अपना पद का इस्तीफा दिया था, यानी ऐसे प्रधानमंत्री ने अपने पद से इस्तीफा दिया था। आठवां क्वेश्चन है, सबसे कम समय के लिए प्रधानमंत्री पद पर रहने वाले व्यक्ति हैं। ठीक है, तो वह है अटल बिहारी वाजपेयी जी। मात्र तेरह दिन की सरकार रही थी जब ये फर्स्ट टाइम प्रधानमंत्री बने थे। ठीक है, नेक्स्ट पढ़ते हैं, मंत्रिमंडल की बैठकों की अध्यक्षता कौन करता है?
तो सही जवाब है प्रधानमंत्री। मंत्रिमंडल जो जो मंत्रिपरिषद की जो बैठकें होती है उनकी अध्यक्षता कौन करता है? प्रधानमंत्री करता है, क्योंकि प्रधानमंत्री उसका अध्यक्ष होता है। नीति आयोग का अध्यक्ष कौन होता है? तो नीति आयोग का अध्यक्ष होता है प्रधानमंत्री। ठीक है, नीति आयोग के साथ ही वह राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद व राष्ट्रीय विकास परिषद का भी पदेन अध्यक्ष होता है। ठीक है, नीति आयोग के साथ साथ राष्ट्रीय जल संसाधन परिषद, अंतर्राज्यीय परिषद व राष्ट्रीय विकास परिषद का भी पदेन अध्यक्ष होता है। कौन? प्रधानमंत्री। निम्न में से किन्हें कार्यवाहक प्रधानमंत्री के लिए चुना गया था? ठीक है, तो इनमें एक ही है व्यक्ति जो उन्हें दो बार कार्यवाहक प्रधानमंत्री के लिए चुना गया, वो है गुलजारी लाल नंदा। कौन है? गुलजारी लाल नंदा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, ये दो बार चुने गए 1964 1966 में। सर्वप्रथम अविश्वास प्रस्ताव लोकसभा में किस प्रधानमंत्री के विरुद्ध लाया गया? तो सर्वप्रथम जब अविश्वास प्रस्ताव लाया गया था वो लाया गया था पूर्व प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध में। ठीक है, सबसे पहले जो अविश्वास प्रस्ताव पारित हुआ था वो हुआ था जवाहरलाल नेहरू के विरुद्ध में। ठीक है, नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत देश के किस प्रधान भारत देश के किस प्रधानमंत्री की जो मृत्यु देश से बाहर हुई यानी कि विदेश में हुई थी? जवाहरलाल नेहरू, लाल बहादुर शास्त्री, मोरारजी देसाई या इंदिरा गांधी? तो सही जवाब है लाल बहादुर शास्त्री। प्रधानमंत्री अपना त्याग पत्र किसे सौंपता है? राष्ट्रपति को या उपराष्ट्रपति, मुख्य न्यायाधीश को या लोकसभा अध्यक्ष को? तो प्रधानमंत्री अपना त्याग पत्र देता है राष्ट्रपति को। ठीक है, कुछ महत्वपूर्ण बिंदु बिंदु बारे में पढ़ लेते हैं। देखो, प्रधानमंत्री कार्यकाल पांच वर्ष का होता है। ठीक है, अगर प्रधानमंत्री की नियुक्ति के समय वह लोकसभा या राज्यसभा का सदस्य नहीं है तो उसे छह माह के अंदर दोनों सदनों में से किसी एक सदस्य का होना आवश्यक है। ठीक है, ये भी एक जरूरी चीज है। ठीक है दोस्तों, अगर आपको वीडियो पसंद है तो प्लीज़ वीडियो लाइक करना बिल्कुल ना भूलें, और हाँ, अगर आप चैनल पर आए हैं तो प्लीज़ चैनल जरूर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद।